नमस्कार, आज मैं आपको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति के कुछ उपाय, माता लक्ष्मी का मंत्र और कौन सा पाठ इस दिन करें, इन सब के बारे में बताने जा रही हूँ। पहला उपाय जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये आप दिवाली से पहले धनतेरस के दिन करें या अगर धनतेरस पर ना कर सकें तो दिवाली पर भी कर सकते हैं। इसके लिए हल्दी और चावल ले लें, उनको पीस लें, फिर उसमें पानी डालकर घोल बना लें और उससे घर के मुख्य दरवाजे पर ओम लिखें। इस उपाय को करने के बाद धीरे-धीरे धन की आवक शुरू हो जाएगी। अगला है दिवाली पर लक्ष्मी पूजन के बाद घर के सभी कमरों में शंख और घंटी बजाना चाहिए। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा और दरिद्रता बाहर चली जाती है और माँ लक्ष्मी घर में आती है। अगला है दिवाली के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा में ग्यारह पीली कौड़ियाँ माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। रात भर उन्हें माँ लक्ष्मी के सामने रखा रहने दें और फिर अगले दिन कौड़ियों को लाल या पीले कपड़े में बांधकर तिजोरी में, गले या पर्स में रख दें। मतलब जहां आप अपना धन रखते हो वहां रख दें। घर में धन वैभव की कमी नहीं रहेगी, माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। अगला है दिवाली के दिन किसी मंदिर में झाड़ू का दान करें। यदि आपके घर के आसपास कहीं महालक्ष्मी का मंदिर हो तो वहां जाकर माँ की उपासना करें। इसके बाद देवी माँ के सामने गुलाब की सुगंध वाली दो अगरबत्ती जलाकर बाकी बची अगरबत्ती का दान कर दें। यह टोटका अत्यंत प्रभावशाली है। इससे माता लक्ष्मी अत्यंत प्रसन्न होती है और धन संबंधित परेशानियां जीवन से खत्म होने लगती हैं। दोस्तों, दिवाली अमावस्या तिथि को होती है और इस तिथि पर पीपल के वृक्ष को जल अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने पर शनि के दोष और काल सर्प दोष समाप्त हो जाते हैं। शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे तेल का दीपक जलाएं। इस दिन पितरों को भोग जरूर लगाएं और उनसे आशीर्वाद प्राप्त करें। जो लोग अमावस्या के दिन पितरों को भोग लगाते हैं, पितरों को भोग लगा के ही भोजन करते हैं, उन पर माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है। अगला है गणेश जी की विधिवत पूजा करें। प्रथम पूज्य श्री गणेश को दुर्वा अर्पित करें। दुर्वा की इक्कीस गांठ गणेश जी को चढ़ाने से उनकी कृपा प्राप्त होती है। दिवाली के शुभ दिन यह उपाय करने से गणेश जी के साथ माँ लक्ष्मी की भी कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, यदि संभव हो सके तो दिवाली वाले दिन किसी तालाब या नदी में मछलियों को आटे की गोलियां बनाकर खिलाएं। इस पुण्य कर्म से बड़े से बड़े संकट भी दूर हो जाते हैं।
अगला है, जो लोग धन का संचय बढ़ाना चाहते हैं उन्हें तिजोरी में लाल कपड़ा बिछाना चाहिए। इसके प्रभाव से धन का संचय बढ़ता है। और माँ लक्ष्मी का ऐसा फोटो रखें जिसमें माँ लक्ष्मी बैठी हुई दिखाई दे रही हो और उनके हाथ से धन गिर रहा हो। दोस्तों, दिवाली के दिन किसी का भी अपमान नहीं करना चाहिए। बड़े बुजुर्गों का सम्मान व आदर करें। इस दिन घर में हमेशा परस्पर प्रेम का माहौल बनाए रखें, क्योंकि कलह युक्त परिवार में माँ लक्ष्मी कभी नहीं आती। साथ ही घर की महिलाओं का अनादर नहीं करना चाहिए, क्योंकि वह भी गृह लक्ष्मी होती हैं। इस आदत को केवल दिवाली पर ही नहीं बल्कि हर दिन अपनाएं। भगवान विष्णु तथा माँ लक्ष्मी को हाथी प्रिय है, इसलिए घर में ठोस चांदी या सोने का हाथी रखना चाहिए। ठोस चांदी का हाथी घर में रखे होने से शांति रहती है और यह राहु के किसी भी प्रकार के बुरे प्रभाव को होने से रोकता है। अगला है, दिवाली के दिन घर की दहलीज की पूजा जरूर करें। दोस्तों, शास्त्रों में दहलीज को महत्वपूर्ण जगह माना गया है। यह वो स्थान है जो बुरी शक्तियों को घर में प्रवेश करने से रोकता है। दहलीज माँ लक्ष्मी का प्रवेश द्वार है, इसलिए दहलीज का पूजन जरूर करें। अगला है दोस्तों, लक्ष्मी जी को मखाना, सिंघाड़ा, बताशे, ईख, हलवा, खीर, अनार, पान, सफेद और पीले मिष्ठान, केसर भात आदि पसंद हैं। इनमें से जो भी भोग माँ को लगा सकते हैं लगाएं। चावल, बादाम, पिस्ता, छुहारा, नारियल, हल्दी, सुपारी भी माँ को अर्पित करें। लक्ष्मी पूजन में गन्ना, कमल पुष्प, कमल गट्टे, नाग केसर, आंवला, खीर का प्रयोग धन प्राप्ति का मार्ग प्रशस्त करता है। अगला है, दिवाली पर किसी युवा सुहागन स्त्री को घर पर भोजन मिष्टान करवाकर लाल वस्त्र आदि भेंट करें। सुहाग की सामग्री का दान करें। इससे भी माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। दोस्तों, अपंग, गरीब, अनाथ व्यक्तियों को भोजन, वस्त्र का दान करें। माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहेगी। आपका घर धन धान्य से भरा रहेगा। इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि माँ लक्ष्मी कभी भी गंदी, दुर्गंध वाली जगह या जहाँ हमेशा आपस में झगड़े होते रहते हों, वहाँ माँ लक्ष्मी कभी प्रवेश नहीं करती। इसलिए अपने घर को साफ सुथरा रखें और कलह कलेश ना होने दें। अब दोस्तों, अपना घर हो ये इच्छा किसकी नहीं होती, लेकिन सभी लोगों की यह इच्छा पूरी नहीं हो पाती। ऐसे में यदि आपका खुद का घर खरीदने का सपना पूरा नहीं हो रहा है तो दिवाली के दिन किसी भूखे को भोजन करवाएं।
साथ ही गाय माता को गुड़ खिलाएं। इसके बाद प्रत्येक शुक्रवार किसी भूखे व्यक्ति को भोजन करवाएं। साथ ही रविवार को गाय को रोटी गुड़ खिलाएं। ऐसा करने से जल्दी ही आपके अपने मकान का सपना पूरे होने के रास्ते खुलने लगेंगे। अब अगर लाख कोशिशों के बाद भी आपके काम नहीं बनते तो दिवाली के दिन अपने पूर्वजों को याद करते हुए दिन में उनका तर्पण करें। किसी भूखे गरीब व्यक्ति को भोजन करवाएं, आपके सभी अटके हुए काम पूरे होने लगेंगे। धन संबंधित समस्या को खत्म करने के लिए एक बहुत प्रभावशाली उपाय है। दिवाली से शुरू करते हुए 40 दिनों तक हर शाम अपने घर के पास स्थित किसी महालक्ष्मी मंदिर या किसी देवी के मंदिर नंगे पैर जाएं, वहां जाकर घी का दीपक जलाएं। साथ ही आप फूल और कोई दूध की मिठाई मां को अर्पित करें और ओम महालक्ष्मी नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। ऐसा करने से माता की शीघ्र कृपा प्राप्त होती है और धन संबंधित समस्याओं से मुक्ति मिलती है। अगला है दिवाली के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा के वक्त इत्र और केसर अर्पित करें। इसके बाद अगले दिन से प्रतिदिन उसी केसर का तिलक लगाकर तथा कपड़ों पर इत्र का प्रयोग कर घर से निकलें। आपको आपके कार्य में सफलता मिलेगी, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। दोस्तों, दिवाली को कार्य सिद्धि के लिए बहुत ही शुभ रात्रि माना जाता है। मान्यता है कि यदि दिवाली की रात में कोई अनुष्ठान मंत्र जाप किए जाएं तो वह अवश्य ही सिद्ध होता है और शीघ्र फल की प्राप्ति होती है। माँ लक्ष्मी के स्थायी वास के लिए एक मंत्र बताती हूँ और इसका जाप आपको किस समय करना है वो भी बताती हूँ। दिवाली की रात माँ लक्ष्मी की पूजा करने के बाद 11 से 1 बजे के बीच में माँ लक्ष्मी के महामंत्र
ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं ओम महालक्ष्मी नमः।
का जाप कमल गट्टे या स्फटिक की माला से करना है। कम से कम एक माला, ज्यादा जितना भी आप कर सकते हैं करें। इससे घर में माँ लक्ष्मी का स्थायी वास बना रहेगा। उसके बाद रोज एक माला इस मंत्र का जाप करें, नहीं तो हर शुक्रवार इस मंत्र का जाप जरूर करें। अब मैं आपको बताती हूँ कि दिवाली पर कौन सा पाठ कर सकते हैं। दिवाली पर श्री सूक्त एवं कनक धारा स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। राम रक्षा स्तोत्र या हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ भी किया जा सकता है। दिवाली की रात्रि अगर सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ पूरी श्रद्धा और निष्ठा से किया जाए तो आपको हर विघ्न बाधाओं समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। आपको धन और सौभाग्य की भी प्राप्ति होगी।
इसका पाठ नवरात्रि में तो करना अच्छा होता ही है, साथ ही दिवाली की रात्रि भी इसका पाठ करने से हर मनोकामना पूरी होती है।
दोस्तों, इनमें से जो भी उपाय आप करना चाहे कर सकते हैं और दिवाली की आसान पूजा विधि का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप देख सकते हैं।
आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं।
धन्यवाद।